गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज करें बच्चों हम लोग Class-10 maths NIOS का चैप्टर नंबर 26 इंट्रोडक्शन टू Probability, और आज हम कर रहे हैं इसकी एक्सरसाइज 26.3। तो पढ़ते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। <clears throat> क्वेश्चन क्या है, a bag contain 15 white balls and 10 blue balls. Question कह रहा है एक बैग है जिसमें 15 वाइट बॉल्स हैं और 10 ब्लू बॉल्स हैं। फिर बोलते हैं आगे, a ball is drawn at random from the bag. इस बैग में से एक बॉल निकाल दी गई रैंडमली, मतलब कोई सी भी बिना देखे निकाल दी गई। बोले what is the Probability of drawing, आपको Probability बतानी है a ball of not blue colour, एक बॉल जो निकली वो ब्लू कलर की ना हो, इसकी Probability बतानी है। दूसरा आपको ये बताना है कि वो बॉल व्हाइट कलर की ना हो, उसकी Probability बतानी है। ठीक है, तो कैसे करेंगे? Probability तो आपको बच्चे पता होगा, इंट्रोडक्शन, अ, आपको इसके बारे में पता होगा, इसके प्रीवियस वीडियो में हम इस बारे में डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, हल्का सा समझ लेते हैं। Probability होता है, अ, फेवरेबल आउटकम्स, जो इसका प्रॉपर फॉर्मूला है, favourable outcomes upon total outcomes या टोटल पॉसिबल आउटकम्स। दूसरा desired result upon total results, ऐसा भी बोल सकते हैं आप कि जितने रिजल्ट्स आने तो वो टोटल पॉसिबिलिटीज या टोटल रिजल्ट डिनोमिनेटर में, और जो चाहिए हमें वो न्यूमरेटर में, इस तरह से। अब, अ, होता क्या है, जैसे कि Probability में हम एक सिक्का उछालें, तो सिक्का उछालेंगे तो या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, तो दो रिजल्ट ही तो आ पा रहे हैं, तो मैक्सिमम रिजल्ट कितने हो गए, दो। अब हमसे क्वेश्चन पूछता है कि हेड आने की Probability बताइए, तो हम क्या करेंगे, हेड टोटल चांसेस में से हेड कितनी बार आ सकता है, एक बार आ सकता है, तो टोटल चांसेस डिनोमिनेटर में और जो चाहिए वो न्यूमरेटर में, तो ये बन गया one upon two Probability of head, head की Probability ये बन गई। ठीक है, तो ये तो हो गया Probability। अब यहाँ पर वो बोल रहा है कि <clears throat> आपको Probability बतानी है उस बॉल की जो हमने निकाली कि वो ब्लू कलर की ना हो। तो बच्चे इसमें पहली बात तो देखिए दो ही कलर मौजूद हैं, एक ब्लू और एक वाइट। अगर वो ब्लू नहीं होगी तो इसका मतलब वो वाइट होगी, यही तो हो सकता है। अगर तीन कलर होते तो हम बोलते कि ब्लू नहीं होगी तो बाकी दोनों जो कलर होते हैं हम उसको ऐड कर लेते। तो टोटल मिला के जो बोला गया है जिसके लिए नॉट वर्ड का यूज किया गया है उसको छोड़कर बाकी जितने हैं उन सबको आप ऐड कर दीजिए। देखिए पहले मैं इसका सॉल्यूशन करता हूँ फिर आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए बोल रहा है ball of not blue colour, तो ब्लू नहीं होगी तो मतलब क्या होनी है उसने, फिर वाइट ही होगी। तो वाइट कितनी बॉल है भाई, टोटल चांसेस हमारे पास कितने थे, 25। कैसे, हमारे पास टोटल आउटकम्स कितने हैं, ट्वेंटी फाइव। और डिजायर्ड आउटकम कितने, जो हमें चाहिए वो कितने? उसने बोला कि ब्लू कलर नहीं होना चाहिए, तो जब ब्लू नहीं होगा तो ये फिर हमारी रिक्वायरमेंट नहीं है, हमें ये नहीं चाहिए। तो हमें फिर क्या चाहिए? अगर ब्लू नहीं होगा तो जो दूसरी कलर की बॉल निकलेगी वो तो फिर वाइट ही हो सकती है। तो मतलब हमारे पास पंद्रह चांसेस हैं जब तक कि वो वाइट बॉल आती रहेगी। Probability for not a blue colour, तो वो क्या बना भाई, वाइट की Probability हम निकाल लेंगे, ये बन जाएगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, थ्री अपॉन फाइव। ये समझ गए आप? ये इस तरह से। दूसरा ऐसा भी कर सकते थे हम लोग इसको कि अगर उसने बोला है कि ब्लू कलर नहीं होना चाहिए तो पहले मैं ब्लू की Probability निकालूंगा, वो कितनी हो जाएगी टेन अपॉन ट्वेंटी फाइव, और फिर इसे वन से माइनस कर दूंगा तो कितना आ जाएगा twenty five one twenty five minus ten कितना होता है फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी फाइव। ऐसा क्यों किया? क्योंकि आने की Probability और ना आने की Probability मिलकर होती है वन, तो आपको पता है। तो पहले मैंने आने की Probability निकाली ब्लू की, फिर उसको वन से माइनस कर दिया, इस तरह से। तो आप ऐसे करें या ऐसे करें, दोनों रिजल्ट सेम ही आएंगे, क्योंकि बात दोनों एक ही कि अगर वो ब्लू नहीं होगी तो मतलब वो वाइट होगी। या आप क्या कीजिए, ब्लू नहीं होगी है तो पहले आप ब्लू की ही Probability निकालिए, फिर उसे वन से माइनस कर दीजिए। तो जैसा आपको सूटेबल लगे आप वैसा कीजिए, ठीक है। अब जैसे एक बोल रहा है कि a ball not of white colour, अब बोल रहा है ball not of white colour, white colour की नहीं होनी चाहिए, तो मतलब वाइट की नहीं होगी तो फिर वो किसकी होगी, ब्लू की होगी। तो नॉट ऑफ वाइट कलर, तो नॉट ऑफ वाइट कलर मतलब वो ब्लू कलर की होगी, तो कितना आ जाएगा ten upon twenty five, five to ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो टू अपॉन फाइव। और अगर मैं वैसा करना चाहूँ तो पहले वाइट की Probability निकालिए, Probability ऑफ वाइट कलर वो कितना हो जाएगा, वाइट की पंद्रह बॉल है तो टोटल पच्चीस रिजल्ट में से पंद्रह रिजल्ट हमारे पास वो है जो हमें कंडीशन दी गई थी, लेकिन हमें तो ये पूछा नहीं था, उसने बोला ये नहीं होना चाहिए, तो वन में से इसको माइनस कर देंगे, तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव माइनस फिफ्टीन कितना आता है ten upon twenty five, five to ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू अपॉन फाइव, यहाँ पर भी वही आ रहा था, ठीक है। तो ऐसे कीजिए ऐसे कीजिए जैसे आपको सुटेबल। तो ये हो गया बच्चे क्वेश्चन नंबर एट हमारा कंप्लीट। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। देखते हैं बच्चे क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, बोल रहा है in a bag there are three red, four green and two blue marbles. एक बैग है जिसमें थ्री रेड मार्बल्स हैं, फोर ग्रीन मार्बल्स हैं और टू ब्लू मार्बल्स हैं, ठीक है। मार्बल्स मतलब कांच की गोलियां उनको कह रहा है यहाँ पे कि जो तीन है वो तो रेड कलर की है, चार जो है वो ग्रीन कलर की है और दो है वो ब्लू कलर की है। बोल रहा है if a marble is picked up at random, एक गोली इसमें से चूज की गई, पिक की गई, बोल रहा है what is the probability, that is probability बतानी है आपको कि वो ग्रीन ना हो, ठीक है, रेड ना हो, ब्लू ना हो। अब देखिए बच्चे, ग्रीन ना हो तो दो तरीके आपको अभी भी हमने डिस्कस किए थे ना प्रीवियस क्वेश्चन में कि जिसके लिए ना के लिए बोले, जिसके लिए नॉट लगा दे, पहले उसी की Probability निकाली। तो अगर मैं ग्रीन की Probability निकालूं तो ग्रीन कितने हैं, चार मार्बल है, तो भाई चार ही तो फोर टाइम्स ही तो ग्रीन आ सकता है, है कि नहीं? ग्रीन के आने के केवल चार ही तो प्लेसेस हैं जहाँ पर ग्रीन आ सकता है, ठीक है। और उसके बाद बचे कितने हमारे पास, तीन और दो पाँच, समझे आप? तो मतलब टोटल कितने हो गए, चार और दो छः तीन नौ, नौ में से केवल चार जगह पर ही तो ग्रीन आ सकता है। तो या तो मैं पहले ग्रीन की Probability निकालूं फिर से वन से माइनस कर दूं, या अगर उसने बोला है not green तो ग्रीन को छोड़ के बाकी दोनों की Probability निकाल दीजिए, वो हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे टोटल पॉसिबल आउटकम्स, वो कितने होंगे, वो होंगे two plus four plus three is equals to four plus three seven plus two nine. भाई टोटल पॉसिबल आउटकम्स तो नौ ही है, आउटकम्स का मतलब कि टोटल नौ रिजल्ट ही तो हमारे बन सकते हैं, ठीक है। उसमें से उसने बोला not green, तो not green का मतलब, not green मतलब वो ब्लू प्लस रेड हो सकता है, यानी टू प्लस थ्री हो सकता है, यानी फाइव। तो Probability ऑफ not green क्या बनेगी, फाइव अपॉन नाइन, ठीक है। दूसरा तरीका अभी अभी हमने डिस्कस किया था कि आप जिसके लिए नॉट लगा दें पहले उसी की Probability निकालो, तो ग्रीन की Probability कितनी आ जाएगी, Probability ऑफ ग्रीन कितना हो जाएगा फोर अपॉन नाइन, और फिर इसको वन से माइनस कर दीजिए, तो Probability ऑफ not green वो कितनी हो जाएगी, one minus four upon nine, nine one nine minus four कितना हो जाएगा, फाइव अपॉन नाइन। ऐसे कीजिए या ऐसे कीजिए, ओके। अब ऐसी not red की निकालिए, not red, तो not red का मतलब कितना हो जाएगा, blue plus green, blue plus green six, तो Probability ऑफ not red कितनी आ जाएगी, six upon nine, three to ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, टू अपॉन थ्री, ठीक है। या रेड की Probability निकाल के वन से माइनस कर दीजिए। थर्ड पार्ट देखिए, not blue, तो not blue मतलब ब्लू हटा दीजिए, बाकी दोनों को ऐड कर दीजिए, ग्रीन not blue, ये आ जाएगा कितना, green plus red, green plus red, तो four plus three is equals to seven, तो Probability ऑफ not blue वो कितनी आ जाएगी, सेवन अपॉन नाइन, ओके। तो ये हो गया बच्चे क्वेश्चन नंबर नाइन भी हमारा कंप्लीट। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन क्या है देखिए, बोल रहे हैं two different coins are tossed at the same time. इस बार बच्चे दो सिक्के उछाले जा रहे हैं एक ही समय पर, मतलब जैसे आप एक सिक्का उछालते हैं ना, तो इस बार दोनों को उछाला एक साथ। फिर बोल रहा है write down all possible outcomes, जो रिजल्ट आ सकते हैं वो सारे लिखिए। What is the probability of getting head on one and tail on the other coin. बोल रहा है आपको Probability बतानी है उस चांस की जिसमें एक सिक्के में हेड और दूसरे सिक्के में टेल आया होगा, ठीक है। तो पहले समझ लेते हैं वो क्या रहा है। देखिए उसने दो सिक्के उछाले बच्चे, हाँ दो सिक्के उछाले और एक ही बार में उछाले, अलग अलग करके नहीं उछाल रहा है, एक ही बार उछाल दिया। जैसे दोनों सिक्के हाथ में लिए और उसको उछाला तो वो सिक्के नीचे गिरे, तो आपको पता है उसमें क्या क्या रिजल्ट आ सकते हैं। ऐसा हो सकता है कि दोनों सिक्कों में ना हेड हेड आ जाए, ठीक है। फिर ऐसा हो सकता है कि दोनों सिक्कों में टेल टेल आ जाए, फिर ऐसा भी हो सकता है कि इधर वाले सिक्के में हेड आ जाए और इधर वाले में टेल आ जाए, और इधर वाले में टेल आ जाए और इधर वाले में हेड आ जाए। अब इसके अलावा बताइए कोई कोई चांस बन रहा है क्या? एक चांस ये बना, एक चांस ये बना, एक चांस ये बनेगा और एक चांस ये बनेगा। यही तो है कि आपने जब सिक्के उछाले, वो सिक्के नीचे गिरेंगे तो इन चार के अलावा तो कोई रिजल्ट नहीं बनेगा। चाहे तो आप चेक कर लीजिए। अब देखिए हेड हेड दोनों में आएगा वो हम लिख चुके हैं, दोनों में टेल टेल आएगा वो हम लिख चुके हैं। पहले वाले में हेड दूसरे वाले में टेल आ सकता है, और पहले वाले में टेल और दूसरे वाले में हेड आ सकता है। ये दोनों बातें अलग है, ठीक है, क्योंकि एक सिक्का दूसरे सिक्के से अलग है, तो एक बार उसमें हेड आएगा, एक बार उसमें टेल आएगा, इस तरह से। तो चार टोटल रिजल्ट बने हमारे, यही तो टोटल चार डिफरेंट टाइप के रिजल्ट पॉसिबल है, यही तो पॉसिबल हो सकते हैं, इसके अलावा तो और कोई, इसके अलावा तो और कोई नहीं होगा। तो उसने हमसे यही पूछा था कि सारे possible result outcomes, possible outcomes लिखिए, तो ये हो गए टोटल पॉसिबल आउटकम। तो टोटल पॉसिबल आउटकम्स क्या हो गए? Head head, tail tail, tail head और हेड टेल, ठीक। फिर वो पूछता है Probability बताइए of getting head on one and tail on other, एक में हेड और दूसरे में टेल। तो देखिए बच्चे, एक में हेड और दूसरे में टेल, एक में हेड और दूसरे में टेल। उसने ये नहीं बोला कि कौन से सिक्के में हेड कौन से में टेल, उसने बोला केवल एक में हेड और एक में टेल आना चाहिए। तो ऐसे कितने चांसेस बन रहे हैं हमारे पास? दो चांसेस बन रहे हैं। तो हमारे पास probability of getting one head and one tail, ये क्या बनेगा? हमें जो चाहिए वो दो जगह पे चांस हमें मिल रहे हैं। टोटल चांसेस कितने थे हमारे पास? फोर, मतलब टोटल रिजल्ट फोर थे, उसमें से दो रिजल्ट ऐसे हैं जो हमारी कंडीशन को फुलफिल करते हैं। तो कितना आ जाएगा? वन अपॉन टू। ओके, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर टेन हमारा कंप्लीट। अब करते हैं बच्चे क्वेश्चन नंबर इलेवन पढ़ते हैं। क्वेश्चन इलेवन क्या है? बोला in question ten what is the probability that both coins shows tail. देखिए बच्चे, वो बोल रहा है कि ये जो क्वेश्चन टेन हमने किया था ना, ये वाला, वो बोल रहा है इसमें आपको Probability बतानी है क्वेश्चन टेन में कि दोनों जो सिक्के होंगे उनमें टेल आएगा इसी में। तो देखिए ये आउटकम्स हमने बनाई रखे, तो टोटल टेल, दोनों में टेल जो है वो केवल एक ही बार पॉसिबल है। देख रहे हैं आप, एक ही चांस ऐसा है जिसमें दोनों टेल्स आ सकते हैं, और तो कोई नहीं है, क्योंकि और में एक टेल आ रहा है, इसमें एक आ रहा है, इसमें तो एक भी नहीं आ रहा है। तो आपको बताना था that both coins show tails, दोनों सिक्के टेल बनाए, उसकी Probability बतानी थी। तो, तो टोटल चांसेस कितने हो गए? तो डिजायर्ड आउटकम हमारे पास कितना हो गया?
वन, और टोटल आउटकम्स कितने हो गए? फोर। तो Probability ऑफ टू टेल्स वो कितनी हो जाएगी? वन अपॉन फोर, क्योंकि जो टोटल चांसेस थे उसमें केवल एक चांस ऐसा बन रहा है जहां पर दो टेल आएंगे, तो जो चांस चाहिए वो ऊपर और टोटल चांस नीचे। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर इलेवन भी कंप्लीट। करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखते हैं बच्चे क्वेश्चन ट्वेल्व क्या है, बोल रहा है two die are thrown simultaneously. इस बार दो लूडो के डाइस उछाले उन्होंने, and the sum of the number appearing on them is noted. और जो नंबर आया हमारा, मतलब जो ऊपर वाली फेस में जो नंबर आया उसको ऐड कर दिया गया। मतलब जैसे आप दो डाइस फेंकेंगे तो दोनों में जो नंबर आएंगे ऊपर, उन दोनों को उसने देखा, उन दोनों को ऐड कर लिया, नोट कर लिया। तो उसने बोला कि Probability बताइए कि वो जो उन दोनों का जो सम होगा वो सेवन हो, एट हो, नाइन हो, टेन हो, ट्वेल्व हो। मतलब कहने का है कि कितनी जगह पर सेवन आ सकता है उसकी Probability बतानी, कितनी जगह पर उनका सम एट हो सकता है, कितनी जगह पर नाइन और टेन और ट्वेल्व हो सकता है। ठीक है, तो बच्चे पहले इसके आपको पेयर बनाने पड़ेंगे। पेयर कैसे बनते हैं? आपने अगर दो डाइस उछाले तो ऐसा हो सकता है कि एक डाइस में, पहले वाले डाइस में एक आ जाए, दूसरे में एक आ जाए, दोनों में एक एक आ सकता है। ठीक है, पहले वाले में एक रहे, दूसरे वाले में दो आ जाए, फिर तीन आ जाए, फिर चार, फिर पाँच और फिर ऐसे आ जाए। ठीक है, फिर ऐसा हो सकता है कि पहले वाले में दो रहे, दूसरे वाले में एक, दो, इस तरह से। तो ये पैटर्न बनाने का फ़ायदा ये होता है कि इसमें कोई भी जो हमारा कॉम्बिनेशन है वो छूटता नहीं है। और ऐसा ज़रूरी नहीं कि ऐसा ही आएगा, ऐसा थोड़ी ना आएगा कि हम डाइस उछालेंगे तो पहले वन वन आएगा फिर वन टू आएगा, ऐसा नहीं आएगा। बस ये पैटर्न इस तरीके से इसलिए बनाते हैं कि कोई हमारा पेयर छूट ना जाए। ठीक है, अब टू सिक्स के बाद अब फिर कितना आ जाएगा, three one, three two, three three, three four, three five and three six. तो ये इसके टोटल पॉसिबल, अ, जो पेयर्स हैं वो हो गए। ठीक है, तो आप गिनिए इसको कितना है, one two three four five six, one two three four five six, six into six, यानी कि टोटल जो हमारे आउटकम्स हैं वो कितने आएंगे, मतलब टोटल जो डिफरेंट रिजल्ट मिलेंगे हमें वो मिलेंगे छत्तीस। ठीक है, अब उसने बोला कि दो डाइस के जो आपने नंबर ऐड किए थे उसमें पहला बोल रहा है कि सेवन आना चाहिए। तो आप देखिए सेवन कहाँ पे आएगा भाई, इन दोनों में दो, इन दोनों को ऐड करो तीन आ रहा है, इन दोनों को ऐड करो चार पाँच छः, एक ये मिला, इन दोनों को ऐड करो सेवन आ रहा है। तो यानी एक चांसेस यहाँ पर है जहाँ पे सेवन आ सकता है। ठीक है, दूसरा चांस देखिए चार दो छः, पाँच दो सात, दूसरा ये होगा, दूसरा चार और तीन सात, देखिए इसके अलावा तो नहीं है कोई, पाँच और तीन आठ होता है, छः तीन नौ होता है, इन दो इस चांस पे भी सात आ सकता है, यहाँ पर भी सात आ सकता है, और यहाँ पर भी देखिए पाँच और दो सात और छः और एक सात, देख रहे हैं आप, इस तरह से डायगनली मिल गया हमें। तो टोटल कितने चांसेस ऐसे हैं, one two three four five six, total कितने चांसेस हो गए, सिक्स। तो डिजायर्ड रिजल्ट हमारा कितना आया, सिक्स, और टोटल आउटकम्स कितना था, छत्तीस। तो probability of sum of getting sum of seven कितनी हो जाएगी, six upon thirty six, six one जा सिक्स सिक्स जा वन अपॉन सिक्स, ठीक है। इसी तरह से बोला एट की Probability निकालिए, सेकंड पार्ट एट कहाँ कहाँ पे आ सकता है, देखिए इसमें तो आएगा नहीं क्योंकि मैक्सिमम यहाँ पे सिक्स और वन है तो सेवन ही हो सकता है। यहाँ पर देखिए सिक्स प्लस टू कितना हो जाएगा, एट, एक ही हो गया, फाइव प्लस थ्री एट, एक ही हो गया, फोर प्लस फोर एट, एक यहाँ पर आ गया, ठीक है, फाइव प्लस थ्री एट, इसके अलावा यहाँ पर कहीं नहीं होगा, और सिक्स प्लस टू एट यहाँ पर होगा, इसके अलावा और कहीं और कहीं नहीं होगा। देखिए छः तीन नौ दस, छः पाँच ग्यारह, ये बारह, ये तो बढ़ता ही जाएगा, आठ के बाद ये बढ़ता जाएगा, चार आठ के बाद चार चार आठ, आठ के बाद ये बढ़ता जाएगा, है ना। तो कितने चांसेस आ रहे हैं हमारे पास total, one two three four five, तो कितना हो जाएगा, डिजायर्ड रिजल्ट हमारे पास है फाइव, टोटल आउटकम्स हमारे पास थर्टी सिक्स, तो probability of getting a sum of eight वो कितना आ जाएगा, फाइव अपॉन थर्टी सिक्स, ठीक है। इस तरह से अब वो कितने भी कॉम्बिनेशन पूछ ले आप वो बना सकते हैं। नाइन, अब देखिए नाइन का कितना बनेगा, sum of nine, probability of sum of nine, तो नाइन कहाँ कहाँ पर बनेगा, छः दो आठ, इसमें तो मैक्सिमम आठ ही बन पा रहे हैं, इसको हटा देते हैं। यहाँ पर देखिए पाँच और तीन छः तीन नौ, एक ये बना, ठीक है, एक ये बना, पाँच चार नौ, एक ये बना, पाँच चार नौ, एक ये बना, और छः तीन नौ, एक ये बना, एक दो तीन चार, तो ये हो जाएगा फोर अपॉइंट थर्टी सिक्स, तो फोर वन ज़ा फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, ओके। अब आएगा कितना, टेन, टेन के लिए देखिए आप देख रहे होंगे एक एक जो हो रहा है वो लेस होता जा रहा है, देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे फाइव था, यहाँ पे फोर हो गया। अब टेन का देखिए, टेन में कितना आएगा, छः तीन नौ, यहाँ पे तो मैक्सिमम नाइन तक ही है, यहाँ पे छः चार दस, एक ये हो गया, एक ये हो गया, पाँच और पाँच दस, छः और चार दस, और यहाँ पर भी छः और चार दस, तो कितना आ जाएगा थ्री अपॉइंट थर्टी सिक्स, ये होगा sum of ten, probability of getting sum of ten, तो थ्री वन ज़ा थ्री ट्वेल्व ज़ा, तो ये आ जाएगा वन अपॉन ट्वेल्व, ओके। अब वैसे ही टेन के लिए हो गया, अब देखिए ट्वेल्व के लिए कितना आएगा, तो ये फिफ्थ पार्ट इसका ट्वेल्व, ट्वेल्व तो केवल एक ही जगह पे हो सकता है क्योंकि सबसे बड़े नंबर छः और छः बारह ही होना है, और आप कहीं पर भी दोनों नंबर को ऐड कीजिए ट्वेल्व कहीं पर नहीं आएगा, तो कितना आ जाएगा वन अपॉन थर्टी सिक्स, ये हो जाएगा sum of twelve, getting a sum of twelve, probability of getting a sum of twelve, one upon thirty six, ठीक है। तो ये हो गया बच्चे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी हमारा कंप्लीट। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखते बच्चे क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है, बोल रहा है eight defective toys are accidentally mixed with ninety two good ones.
वो बोल रहा है 92 हमारे पास खिलौने थे जो अच्छे वाले थे और उसमें गलती से आठ हमने जो मिला दिए वो डिफेक्टिव वाले मिला दिए, गलती से डिफेक्टिव पीसेस भी उन्हीं में मिल गए, ठीक है। बोल रहा है one toy is drawn at random. अब ये जो पूरा बंडल हुआ बच्चा, ये कितने का हुआ भाई? 92 सही वाले थे, आठ गलत वाले थे, तो टोटल बने कितने? हंड्रेड। तो ये जो टोटल रिजल्ट हंड्रेड बना, अब उस हंड्रेड में से भाई चांसेस तो हंड्रेड ही है ना, टोटल रिजल्ट आप जो बना सकते हो वो हंड्रेड ही तो बना सकते हो। अगर आप एक, एक टॉय निकालो तो टोटल हंड्रेड चांसेस ही आपको मिल सकते हैं, तो उसमें से हंड्रेड ही फिर डिफरेंट रिजल्ट बनेंगे। तो बोला one toy is drawn at random, उसमें से एक टॉय जो है वो निकाल लिया गया रैंडमली, ठीक है। बोल रहा है what is the probability that the toy is defective. तो देखिए वो बोल रहा है इसकी डिफेक्टिव आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो भाई डिफेक्टिव कितने चांसेस हमारे पास, एट चांसेस हैं। Toy is defective, probability of that toy is defective वो कितना हो जाएगा भाई, एट चांसेस ऐसे हैं जहां पर उसके डिफेक्ट, डिफेक्टिव निकलने के चांस बनेंगे, मतलब एट ऐसे खिलौने हैं तो एट ही चांसेस होंगे भाई, हंड्रेड टोटल चांसेस हैं या हंड्रेड टोटल रिजल्ट हैं, उनमें से आठ रिजल्ट ऐसे हैं जहां पर वो डिफेक्टिव हो सकता है, तो हमें वही उसी की प्रोबेबिलिटी निकालनी है। तो एट अपॉन कितना आ जाएगा हंड्रेड, फोर टू ज़ा एट और फोर ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा, हो गया probability of toy defective. Okay, तो ये हो गया बच्चे क्वेश्चन हमारा थर्टीन कंप्लीट, और इसी के साथ ही ये एक्सरसाइज भी होती है फिनिश। तो आज के वीडियो में इतना ही करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में करेंगे इसके आगे के क्वेश्चन। Thank you.